Hello and welcome to all of you, myself Deepak Dewangan और आप देख रहे हैं AgriJiv एग्रीकल्चर एंड Biology की संपूर्ण सरल और सटीक पढ़ाई और हिंदी इंग्लिश नोट्स के साथ पढ़ाने वाली यूट्यूब की एकमात्र। आज की इस वीडियो में हम रेमडेसीवीर इंजेक्शन के बारे में पूरा डिटेल में इसमें देखेंगे कि ये क्या होते हैं और इसको कैसे और किस तरह से जो है बनाया जाता है। तो रेमडेसीवीर इंजेक्शन जो दुनिया की सबसे असफल दवाई है, उसकी मांग इतनी ज़्यादा क्यों हो रही है। इसको अलग अलग रोगों के लिए बनाया गया था, लेकिन जो इसमें असफलता कारण इसको सबसे असफल दवाई माना जाता है। और रेमडेसिविर की कालाबाजारी क्यों हो रहा है, इसकी जो एक्चुअल प्राइस है उससे ज़्यादा कीमत में लोग क्यों इसको ख़रीद रहे हैं और क्या इससे कोरोना ठीक हो जाता है, ये आपके मन में सवाल आता होगा कि क्या इसको देने से कोरोना ठीक हो जाता है। तो आपके पूरे सवालों का जो जवाब है इस वीडियो के अंतर्गत आपको मिलने वाला है। तो इस वीडियो को अंतिम तक देखते रहिए और समझने का कोशिश कीजिए क्या हम इसमें पढ़ रहे हैं। वीडियो जिस पर हम लोग चर्चा करेंगे कि क्या ऐसा टॉपिक है जिस पर चर्चा करेंगे। पहला है रेमडेसिविर की खोज किसने किया या कहाँ से इसको जो है रेमडेसिविर की खोज हुआ। दूसरा है रेमडेसिविर किन किन रोगों में फैल हुआ था, किन किन रोगों में इस्तेमाल किया और फैल हुआ। रेमडेसीवीर इंजेक्शन क्या है, उसमें क्या चीज़ होता है, क्या उसका वर्क है, उसको देखेंगे। और रेमडेसिविर को कैसे इसमें लगाया जाता है, यानी कि बॉडी में इसको कैसे इंजेक्ट करते हैं, और रेमडेसिविर की उत्पादन जो है वो कितना होता है, प्रति मंथ इसको उत्पादन भारत में लगभग लगभग कितना होता है, इसको भी देखेंगे। छठवां आएगा रेमडेसिविर की कीमत कितनी है कि या उसका जो एक्चुअल में प्राइस कितना होता है। तो देखेंगे भारत में उत्पादन करने वाले कितनी कंपनियां हैं। आठवां नंबर देखेंगे किन लोगों को इसको ज़रूरी है लगाना, और नौवां नंबर आएगा किन लोगों को नहीं लगाना है, कुछ भी हो जाए लेकिन आपको नहीं लगाना है, ऐसे लोग कौन है या क्या उसकी कंडीशन यहाँ पर रखा गया है। और दस नंबर का रेमडेसिविर के Side Effect, यानी कि इसको लगाने से हमारे शरीर में प्रतिधात्मक प्रक्रिया कौन कौन सी होती है, इसको देखेंगे। तो पहला आएगा रेमडेसिविर की खोज किसने किया या कहाँ से इसको जो है लाया गया है। तो अमेरिकी दवा कंपनी गिलियड साइंसेस ने जो है हेपेटाइटिस सी रोग से बचाने के लिए इसका खोज किया था या इसको जो है उन्होंने आविष्कार या इन्वेंट किया था। साल 2009 में रेमडेसिविर की खोज वहीं पर हुआ था हेपेटाइटिस सी रोग को रोकने के लिए, है ना। लेकिन जो है ये कोई असरदार साबित नहीं हुआ, असरदार नहीं था बिल्कुल भी, यानी कि हेपेटाइटिस सी को रोकने में असफल रहा था ये रेमडेसिविर। फिर देखेंगे रेमडेसिविर किन किन रोगों में प्रयोग किया गया। तो पहला है इसमें हेपेटाइटिस सी रोग में इसको प्रयोग किया गया, क्योंकि इसी के लिए खोज किया गया था 2009 में। तो हेपेटाइटिस सी के लिए जब इसका खोज मतलब इसमें टेस्टिंग किया गया तो जो है हेपेटाइटिस जो सी है उसको रोकने में असफल रहा, ये बिल्कुल भी उसको रोक नहीं पाया हुआ, उसके लिए जो है बिल्कुल ही बेकार साबित हुआ। और अभी तक जो है इसका हेपेटाइटिस सी का टीका अभी तक हमको प्राप्त नहीं हुआ या कोई भी टीका हमारे पास इसका उपलब्ध नहीं है। फिर दूसरा नंबर आएगा इसमें बी, इबोला वायरस में प्रयोग। तो इबोला वायरस में हेपेटाइटिस के बाद इसका जो है प्रयोग या इस्तेमाल वहीं पर किया गया है ना। तो इबोला वायरस पर जब इसका इस्तेमाल हुआ तो इसमें क्या हमारे पास रिजल्ट आया ये भी देखेंगे। देखिए यहाँ पर ये डायग्राम है, ठीक है, ये इबोला वायरस का डायग्राम आपके सामने है। लेकिन ये जो इबोला वायरस है उसको भी रोकने में आपका क्या हुआ, असफल रहा। ये हमारा कौन सा, रेमडेसिविर, ठीक है, रेमडेसिविर जो है इबोला वायरस को भी रोकने में असफल रहा, ठीक। फिर तीसरा नंबर है मार्बर्ग वायरस में प्रयोग किया गया इसको, गया तो कहाँ पर किया गया था, किसके बाद किया गया इसको, जो है इबोला वायरस के बाद जो है मार्बर्ग वायरस में प्रयोग किया गया। तो ये मार मार्बर्ग वायरस का जो डायग्राम है, लेकिन इसको भी रोकने में भी क्या रहा है, ये असफल रहा। तो इसको रोकने में भी असफल रहा, मार्बर्ग वायरस को भी ये नहीं रोक पाया फैलने से। और ये मार्बर्ग वायरस जो रहता है आरबीसी को नष्ट करता है। हमारे शरीर में जो आरबीसी रहता है, रेड ब्लड सेल्स रहते हैं, उसको नष्ट करने का काम जो है करता है, जिससे ब्लड फ्लो जो है वो कम हो जाता है, नहीं हो पाता। फिर आएगा हमारे पास रेमडेसीवीर इंजेक्शन जो है वो क्या है, है ना। तो रेमडेसीवीर इंजेक्शन क्या होता है, एक प्रकार का एंटीवायरल दवा है जो आरएनए को क्या करेगा, रोकता है। आरएनए को क्या करता है हमारे पास, रोक देता है, ठीक है। तो आरएनए जो होते हैं यानी कि जो एंटीवायरल दवा है, तो वायरस में क्या रहते हैं, जेनेटिक रूप में आरएनए होता है, तो उसको जो है रोकने का काम करता है। आरएनए पॉलीमराइजेशन की जो प्रक्रिया होती है उसको रोकता है, जिसके कारण से उसमें जो उसका कॉपी वहाँ पर निर्माण हो रहा था वो जो कॉपी है वो निर्माण नहीं कर पाता, और जो आरएनए पॉलीमराइजेशन की जो प्रक्रिया होती है उसको बंद कर देता है, जिससे जो वायरस में सक्रियता होती है वो शरीर में कम हो जाता है या बिल्कुल नहीं के बराबर जो है वो हो जाता है। अब देखेंगे रेमडेसिविर का आपातकालीन इस्तेमाल कौन कौन देशों में इसकी परमिशन मिला है। तो सबसे पहले आता है इसमें अमेरिका, साउथ कोरिया और भारत में इसका प्रयोग फिलहाल अभी ज़्यादा से ज़्यादा किया जा रहा है, ठीक है। आपातकालीन इस्तेमाल है, फुल इस्तेमाल नहीं है, आपातकाल रूप से इसका इस्तेमाल वहाँ पर किया जा रहा है। भारत, साउथ कोरिया और और अमेरिका में इसका इस्तेमाल अभी हो रहा है कोरोना पेशेंट के लिए। फिर देखेंगे रेमडेसिविर को जो है कैसे लगाया जाता है। तो इसका लगाने का जो टेक्निक है वो क्या है, इंट्रावेनसली इसको लगाया जाता है। तो इंट्रावेनसली का अर्थ होता है इसमें शिराओं के भीतर, ठीक है। आपको ये डायग्राम जो दिख रहा है वहाँ पर, तो वेन प्लानर उसमें लगा हुआ है, तो उसी के तहत जो इसको लगाया जाता है। तो इंट्रावेनसली इसको जो है शिराओं में इसको लगाया जाता है, ठीक है।
इसको बाहर से नहीं दे सकते, सिराओं में दे सकते हैं। फिर आएगा पाँचों नंबर, रेमडेसिविर का उत्पादन जो है वो कितना होता है या प्रति महीने इसका उत्पादन कितना होती है। तो भारत में सात कंपनियों द्वारा जो है रेमडेसिविर का उत्पादन होता है, जिसमें से हर महीने लगभग तेरह पॉइंट सिक्स लाख वायल का इसमें उत्पादन होता है। तो तेरह पॉइंट सिक्स लाख वायल का उत्पादन जो है हर महीने इसका होता है। वायल मतलब ट्यूब होता है जिसमें बंद रहते हैं। आएगा रेमडेसिविर की कीमत कितनी है, तो अलग अलग कंपनियों में जिसकी कीमत अलग अलग है, लेकिन एक वायल की कीमत लगभग आपका चार पाँच हज़ार चार सौ चालीस रुपये इसमें है वो, ठीक है। तो एक वायल जो है मतलब एक ट्यूब की कीमत पाँच हज़ार चार सौ चालीस रुपये है। और रोगी व्यक्ति को पहली बार जो है दो सौ एम जी का डोज दिया जाता है। पहली बार अगर किसी रोगी को हम दे रहे हैं तो दो सौ एम जी का डोज देंगे, उसके बाद जो है सौ सौ एम जी का जो है पाँच दिन तक आपको डोज देना है, ठीक है। उसके बाद पहला डोज दो सौ एम जी, उसके बाद सौ सौ एम जी का जो है पाँच दिन तक इसमें दिया जाता है। लेकिन पाँच दिन तक तो देंगे, लेकिन इस पाँच दिन में भी क्या रहता है, हर चार घंटे में इसको लगाया जाता है। ऐसा नहीं कि हर दिन में एक बार, तो हर चार घंटे में इसको देने की ज़रूरत ही होती है। फिर आएगा भारत में उत्पादन करने वाली कंपनियां या कौन-कौन से कंपनियां हैं जो भारत में उत्पादन इसका करता है। सबसे पहले आता है हमारे पास doctor Reddy's laboratory private limited, तो इसके थ्रू जो है इसका निर्माण किया जाता है, जिसका उत्पादन कहाँ से होता है आपका हैदराबाद तेलंगाना में होता है। कहाँ पर होता है? हैदराबाद तेलंगाना में इसका उत्पादन वहाँ पर किए जाने लगा है। दूसरा नंबर है आपके सिप्ला लिमिटेड, तो सिप्ला लिमिटेड के थ्रू भी इसका फॉर्मेशन किए जाने लगा है रेमडेसिविर, जो कि भारत के मुंबई महाराष्ट्र में स्थित है, जो कि कहाँ पर है? भारत के मुंबई महाराष्ट्र में स्थित है, वहाँ पर इसको उत्पादन किया जाता है सिप्ला लिमिटेड के तहत। फिर उसके बाद तीसरा आएंगे हेट्रो लेबोरेटरी लिमिटेड, तो हेट्रो लेबोरेटरी लिमिटेड के थ्रू भी इसका निर्माण वहाँ पर किया जाता है, जो कि भारत के हैदराबाद में इसका उत्पादन होता है, ठीक है। तो भारत के हैदराबाद में भी इसका उत्पादन यानी कि हैदराबाद से इसका उत्पादन किया जाता है और वहीं से इसको पूरे देश में डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है। फिर आएगा हमारे पास जुबिलेंट लाइफ साइंस लिमिटेड, चौथा नंबर का है। तो जुबिलेंट लाइफ साइंस लिमिटेड के थ्रू जो है इसका फॉर्मेशन करता है, जो कि भारत के बेंगलुरु और नोएडा में स्थित है। बेंगलुरु और नोएडा में इसका उत्पादन जो है वहाँ पर किया जाता है। तो इतना ज़्यादा उत्पादन होने के बाद भी हमारे पास क्या है, इसकी कमी है अभी रेमडेसिविर इंजेक्शन की, है ना। पांचवा हमारे पास बायोकॉम लिमिटेड, तो बायोकॉन लिमिटेड के थ्रू भी इसका निर्माण किया जाता है, जो कि भारत के बेंगलुरु शहर में स्थित है या वहीं से उसका उत्पादन होता है, ठीक है। तो इसकी कालाबाजारी अधिक हो रही है, इसी कारण इसका जो मांग हमारे पास है वो ज़्यादा होने लगा है। छठा नंबर का आएगा हमारे पास Zydus Cadila health care limited, Zydus Cadila health care limited, तो ये जो है आपका भारत में इसका उत्पादन जो है कहाँ पर करते हैं, पुणे में ये किया जाता है, ठीक है। तो ये इसकी कालाबाजारी बहुत ज़्यादा हो रहा है, इसी कारण से हमारे पास ये अवेलेबल नहीं हो पा रहा है। सात नंबर है इंडियन यूनिट ऑफ मलान, तो इंडियन यूनिट ऑफ मलान में भी इसका प्रयोग वहाँ पर मतलब इसका प्रोडक्शन उत्पादन होता है। इसका जो एमपी धार में इसका जो है आपके फैक्ट्री वहाँ पर है जहाँ से इसका उत्पादन हो जाता है, होता है। आठ नंबर आएगा किन लोगों को ज़रूरत है या किन लोगों को देने की आवश्यकता है इसमें, तो ऐसे मरीज जिनको ऑक्सीजन की ज़रूरत है, ऐसे मरीज जिनको ऑक्सीजन की ज़रूरत है उन्हीं को केवल देने की आवश्यकता है, अन्य लोगों को देने की इसकी आवश्यकता नहीं है, ठीक है। तो उन्हीं हम मरीज जो रहेंगे उसको हम देने की आवश्यकता यहाँ पर समझते हैं, ठीक है। लगभग ऐसे जो लोग हैं वो 10 से 15 प्रतिशत लोगों को ही इसकी ज़रूरत हो रही है जिनको ऑक्सीजन की ज़्यादा डिमांड है, तो 10 से 15 प्रतिशत लोगों को ही देने की ज़रूरत है, बाकी को अगर आप नहीं दोगे फिर भी चलेगा। और जो घर में और हॉस्पिटल में है, घर में और हॉस्पिटल में कुछ मरीज लेकिन उसको जो है ऑक्सीजन की ज़रूरत नहीं है ना, जिनको ऑक्सीजन की ज़रूरत नहीं है उनको ये नहीं देना है, बिल्कुल भी नहीं देने की आवश्यकता है। ऐसा नहीं कि हर किसी पेशेंट को इसको रेमडेसीवीर इंजेक्शन को जो यहाँ पर देते जाओ देते जाओ, ऐसा नहीं है। आपको केवल जिनको ऑक्सीजन की आवश्यकता है उन्हीं को लगाना है, ठीक है। जिनको ऑक्सीजन की आवश्यकता नहीं है उनको ये देने की ज़रूरत भी बिल्कुल भी नहीं होती है, बिल्कुल इनको महसूस नहीं किया जाता, ठीक है। तो आपको इसको नहीं देना है जिसको ऑक्सीजन की ज़रूरत नहीं है, जिसको ज़रूरत है उनको दो। और रेमडेसीवीर इंजेक्शन के से फ़ायदे क्या होते हैं या रेमडेसिविर इंजेक्शन से क्या हमारे पास फ़ायदे होते हैं, तो सामान्य रूप से जो मरीज आपका चौदह दिन में ठीक होता था, सामान्य रूप से जो मरीज आपके चौदह दिन में ठीक होता था वो क्या हो गया, हाँ, होता था, अब जो है रेमडेसिविर देने से वो ग्यारह दिनों में ठीक होके आता है, मतलब कि उसका रिकवरी रेट जो है थोड़ा सा बढ़ जाता है। जो डे रहता नहीं कि पहले चौदह दिन में ठीक होता था, अब वो ग्यारह दिन में ठीक होने लगा है, तो उसका आपका लगभग तीन से चार दिन जो है उसमें कम हो जाता है। अब किन लोगों को नहीं लगाना है, कुछ भी हो जाए, क्या कितना भी उसको ऑक्सीजन की आवश्यकता हो फिर भी उसको किन लोगों को नहीं लगाना है। पहले आगे इसमें गर्भवती महिलाओं को नहीं लगाना है, क्योंकि उसके गर्भ में जो है फीटस या बच्चा रहता है, इसी कारण से उस पर साइड इफेक्ट हो सकते हैं, उसके लिए नहीं लगाना है। प्लस जो है आपका बारह साल से कम उम्र के जो बच्चे हैं उनमें बिल्कुल भी इनको नहीं लगाना उस समय इसका जो हाँ। फिर उसके बाद तीसरा है कि इसमें किडनी की समस्या वाले मरीजों में भी इसको नहीं लगाना है, है ठीक है, क्योंकि कि अगर इंजेक्शन का इफेक्ट अगर आपके किडनी में जाके हुआ तो बहुत प्रॉब्लम कर सकते हैं, इसलिए किडनी के पेशेंट को भी नहीं लगाना है। फिर होगा रेमडेसिविर इंजेक्शन के साइड इफेक्ट के क्या क्या इसके साइड इफेक्ट है, तो इसमें आएगा हमारे पास लीवर एंजाइम की वृद्धि करता है, इसको लगाने से लीवर एंजाइम की जो है वृद्धि हो जाता है, लीवर के थ्रू सिक्रेट होने वाले एंजाइम की वृद्धि होगा। दूसरा होगा ब्लड प्रेशर का कम होना, ठीक है, ब्लड फ्लो का जो है इसमें कम होना ये भी होता है। तीसरा आएगा इसमें उल्टी आना, तो इसके द्वारा जो है उल्टी आने की भी समस्या देखा गया है।
फिर उसके बाद होगा चौथा इसमें है कपकपी या ठिठुरना, जिसे कि बोलते हैं हिंदी में और कांपना कहते हैं, ठीक है। तो ये होता है उससे, है ना। और उसके बाद इसमें पाँच नंबर आएगा हमारे पास ज़्यादा पसीना का आना, यानी कि जो है ज़्यादा से ज़्यादा इसमें पसीना जो है वो आता है रेमडेसिविर इंजेक्शन को देने से। तो ये था उसके Side Effect. अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को Subscribe करें एवं Like And share ज़रूर करें। धन्यवाद। Thank you.